Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग GETCO 2021 that means Gujarat energy transmission corporation limited द्वारा जो रिसेंट में वैकेंसीज आई थी उसके लिए हम लोग इंपॉर्टेंट पावर सिस्टम्स के MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। आपको हमने पिछले जो हमने प्रीवियस सेशंस का इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हमने डिस्कस किया था, वहाँ पे हमने काफ़ी नोटिसेबल क्वेश्चंस देखे थे पावर सिस्टम टॉपिक में से। इसलिए हम लोग आज के सेशन में मेनली पावर सिस्टम्स के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारा कॉन्जिक्यूटिव पार्ट थ्री रहने वाला है। अगर इसके पहले के अगर अपने सेशंस नहीं देखेंगे तो उन सबकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा या फिर उसकी एक प्लेलिस्ट आपको प्रोवाइड करा दूंगा हमारे को हमारे वीडियोज़ के सेक्शन में। तो चलिए गाइस, हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं। बट बिफोर that आपको पता होना चाहिए GETCO 2021 का सिलेबस, एग्जामिनेशन पैटर्न किस तरीके से रहने वाला है। आपको पता है इसमें दो सेक्शंस रहने वाले हैं, एक तो हम लोग कंसिडर करते हैं नॉन टेक्निकल का और दूसरा है टेक्निकल का। नॉन टेक्निकल के मेनली नॉन टेक्निकल में मेनली हमारे पास में GK, general English, computer knowledge और Gujarati language as well as grammar का टेन परसेंट वेटेज रहने वाला है और मोस्टली सिक्सटी परसेंट जो वेटेज है हमारा टेक्निकल के ऊपर है। अब मैं आपको बता देता हूँ बात कि जनरल नॉलेज, जनरल इंग्लिश और कंप्यूटर नॉलेज का आपको एक हंड्रेड क्वेश्चंस का एक सेशन मिलने वाला है जल्दी से जल्दी। आपको हम आपको पता ही होगा हमारा नॉन टेक्निकल चैनल है COACHIFY, वहाँ पे मैं आपको जल्दी से जल्दी एक से दो दिनों में वो सेशंस अपलोड करा दूंगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके नॉन टेक्निकल के प्रिपरेशन के लिए। और उसके लिंक में आपको अपडेट देने के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन ज्वाइन कर TELEGRAM Channel ज्वाइन करना होगा, या फिर अगर आपने COACHIFY चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो उसको आप नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके रखिएगा। जैसे वो सेशन अपलोड हो जाता है तो आपको ये जो तीनों पॉइंट्स है, तीनों सेक्शन है, जैसे जनरल नॉलेज हो गया, general English and computer knowledge का एक सेशन में आपको कंप्लीटली हंड्रेड क्वेश्चन का एक मिल जाएंगे। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी। साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक ओवरव्यू मैंने आपको बता दिया यहाँ पे सिलेबस का, जहाँ पे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है आपको इस साल पूछे जाने वाले, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान में रखना होगा, मेनली जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखे, जो भी आपको गेटको द्वारा बताया गया है, तो आपको ये मेनली सिलेबस के पॉइंट्स है, इसको आपको अच्छी तरीके से प्रिपेयर करना होगा, ठीक है। तो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं। बट बिफोर that हमें प्रीवियस सेशन का आंसर सबसे पहले तो डिस्कस करना पड़ेगा, जो हमने कल सेशन लिया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेट, जो R U N L, U P P C L और U P R U N L के एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। इसमें हमने न्यूमेरिकल बेस्ड MCQs को डिस्कस किया था। ओके, तो इस सेशन को आप जाके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप R U N L, U P P C L और U P R U N L के एग्जामिनेशन में से कोई भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करने वाले होंगे। क्वेश्चन हमने क्या पूछा था, the unit of electric flux density is what, तो उसका है coulomb per metre square. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। कूलम पर मीटर स्क्वायर होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी। और इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी को अगर आपको ऐसा एग्जामिनेशन में पूछा गया तो उसको हम लोग कहते हैं चार्ज डेंसिटी भी हम लोग उसको कहते हैं, अल्फा हम लोग उसको चार्ज डेंसिटी से भी डिनोट करते हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना होगा, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया है उन टॉप टेन स्टूडेंट्स के नाम है Moin Mansoori, mister Deen, Gautam Kumar, Dinesh Prajapati, Mohammad Danish, silent person Himanshu Joshi, Salsabil vlogs, Parvez Musharraf and Makwana Satish. So shout out to you guys, you the top ten student जिन्होंने इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है। और अगर आप भी चाहते हो कि आपका नाम मैं मेरे नेक्स्ट सेशन में लूँ तो सेशन को एंड तक देखिएगा। सेशन में सेशन के एंड में जो भी मैंने आपको क्वेश्चन बताया उसका आप करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। साथ साथ मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारा tenth of June twenty 2017 को जो पेपर हुआ था गेटको 2021 के लिए जो हमने सीरीज़ लाई है उसके उसके स्टार्टिंग में ही हमने क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर दिया था। इसका ये पार्ट वन है और ये पार्ट टू दोनों भी सेशन आप जाके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे सबसे पहले तो आपको आइडिया पता लग जाएगा कि आपको इस साल किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या फिर किस तरीके से गेटको ने पूछ लिए हैं। ठीक है, अगर आपको डिटेल सिलेबस जानना होगा तो इसकी पीडीएफ भी मैंने हमारे जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर मैंने नोट्स के सेक्शन में डाल के रखी है गेटको सिलेबस के लिए। वहाँ पे आपको डिटेल सिलेबस में कौन से कौन से पॉइंट पढ़ने हैं ये आपको मैंने यहाँ पे मेंशन करके रखे हैं। और इसके पहले के अगर आपने पार्ट टू नहीं देखा होगा तो उसको भी आप जाके देख सकते हो। तो चलिए गाइस हम लोग आज के सेशन को देखते हैं। क्विकली हम लोग ये सारे MCQs को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, the high voltage line which feeds the substation distribution transformer represent. एक ऐसी हाई वोल्टेज लाइन है जो हमारा सबस्टेशन को और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर को फीड करती है, पावर सप्लाई प्रोवाइड कराती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस कंफ्यूजिंग से रहते हैं। मेनली काफ़ी बेसिक से क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, बट ये रिपीटेटिव है और यहाँ पे भी हमें काफ़ी बार एग्जामिनेशन में कंफ्यूजन रहता है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा, it is not a secondary distribution, it is a secondary transmission. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए देखिए जिस तरीके से पावर स्टेशन जनरेटर में यहाँ पे जहाँ पे जनरेशन होता है, ठीक है, वो मेनली हंड्रेड मेनली इलेवन या फिर वन थर्टी टू के वी पे उसको हम लोग स्टेप अप करते हैं। इलेवन के वी पे हमारा जनरेट होने के बाद ये वन थर्टी टू के वी पे हमारा मेनली स्टेप अप होता है by using step up transformer. वहाँ पे जाके हमारा फिर होता है प्राइमरी ट्रांसमिशन। देन हमारे पास में स्टेप डाउन होता है वन थर्टी टू से लेकर इलेवन के वी तक, यहाँ पे रिसीविंग स्टेशन है। इसके बाद हम लोग सेकेंडरी ट्रांसमिशन में मेनली क्या होता है कि हम लोग सबस्टेशन और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर को उसको फीड करते हैं, ठीक है। एंड देन हमारा स्टेप डाउन होता है थर्टी थ्री से लेके थ्री पॉइंट थ्री के वी तक, ओके। तो ये चार्ट जो है बेसिक सा चार्ट आपको ध्यान में रखना होगा। हालांकि आपने काफ़ी अच्छी तरीके से इसको प्रिपेयर कर लिया, मैं एज्यूम कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मेनली वोल्टेज लेवल्स भी काफ़ी बार आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। जो प्राइमरी ट्रांसमिशन होता है, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन होता है, उस केस में हमारे पास में कौन से कौन से वोल्टेज लेवल यूज़ किए जाते हैं वो आपको इंपॉर्टेंट है, वो मेनली पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Then we have a next question which is question number two. Which of the following is not a standard transmission voltage. इसमें से स्टैंडर्ड ट्रांसमिशन वोल्टेज कौन सा नहीं है हमें ये बताना है। 132 kV, 400 kV हमारे स्टैंडर्ड ट्रांसमिशन वोल्टेज है। इनफैक्ट 750 kV भी हमारे स्टैंडर्ड ट्रांसमिशन वोल्टेज है, but 222 kV is not a standard transmission voltage. वो क्या होता है, 220 kV होता है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन सी इस केस में करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number three, the number of conductor in a double circuit transmission line is. Double circuit transmission line में कितने नंबर ऑफ कंडक्टर्स रहते हैं। देखिए डबल सर्किट है, ठीक है, एक सर्किट में हमारे पास में एक तो आर वाई बी ऐसे तीन कंडक्टर रहते हैं, प्लस एक हमारा ग्राउंड वायर रहता है। डबल सर्किट में हमारे पास में दो आर वाई बी रहते हैं, ठीक है, दैट मीन्स हमारे पास में सिक्स कंडक्टर्स हो गए, ठीक है, और एक हमारा एक ग्राउंड का कंडक्टर हो गया। तो ऑप्शन हमारा कौन सा आ जाएगा, देखिए अब ऑप्शन बी में है one earth conductor along with six conductors. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number four, if a fixed amount of power is to be transmitted over a certain length. एक हमारे सर्टन लेंथ के ऊपर हमें पावर ट्रांसमिट करनी है with a fixed power loss, then इस केस में हमारे पास में स्टेटमेंट में क्या गिवन है, the weight of the conductor required will be proportional to the voltage, the weight of the conductor required will be inversely proportional to the voltage and that of a power factor of the load, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। The weight of the conductor required will be inversely proportional to the square of voltage, ये स्टेटमेंट करेक्ट है, and that of the power factor of the load, ये हमारा स्टेटमेंट इस केस में वैलिड बैठेगा, ठीक है। जब हमारा फिक्स्ड पावर हमें ट्रांसमिट करना रहता है तो हमारा वेट क्या रहता है, ठीक है, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रहता है स्क्वायर ऑफ वोल्टेज से, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना होगा। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 5। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, the air pre heater in a thermal power plant is called as. आपको पता है एयर प्री हीटर का मेनली पर्पस क्या होता है, जो कि रिकवर करता है हमारे, ठीक है, हीट जो रहती है हमारे पास में, जो बॉयलर बॉयलर से जो फ्लू गैसेस पास ऑन होती है आफ्टर यूटिलाइजेशन, तो उसमें कुछ हीट रहता है, हीट कंटेंट रहता है, वो हम लोग उसको हीट का यूटिलाइजेशन करते हैं सो that हमारी थर्मल एफिशिएंसी को इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है, by reducing the useful heat lost in the flue gases. जो यूजफुल हमारी फ्लू गैसेस के अंदर हीट रहती है उसको हम लोग रिकवर करते हैं by using this air pre heater. तो ये हमारे थर्मल पावर प्लांट में यूज़ करने का इसका क्या कारण है, सो that हम लोग हमारी एफिशिएंसी जो है इंक्रीजिंग एफिशिएंसी जो है हमारे इक्विपमेंट के वो इंक्रीज कर सके। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 6, the material for armouring on a cable is usually. Cabling के ऊपर जो हमारे आर्मरिंग करते हैं उसमें हम लोग कौन सा मटेरियल ये यूज़ करते हैं हमें पूछा गया, गैल्वेनाइज स्टील वायर या फिर स्टील टेप। तो आपको ध्यान में रखना होगा we use both galvanise steel wire as well as steel tape for the armouring of the cable. आपको केबल से रिलेटेड एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है गाइस, इसके रिलेटेड मैंने एक सेशन भी अपलोड करके रखा है, वो आप जाके देखना होगा। अगर इसकी लिंक आपको नहीं मिल रही होंगी तो मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप मांग सकते हो या फिर कमेंट बॉक्स में भी मांग सकते हो, ठीक है। Then we have a next question, the underground cable can not be operated above. Underground system हम लोग कौन से लेवल के ऊपर ऑपरेट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास में थोड़े से इंसुलेशन के डिफिकल्टीज उसके इसमें आ जाते हैं, ठीक है। तो मेनली वो केबल अगर हमारा डैमेज हो जाता है तो वाइब्रेशन या फिर फटीग के कारण या फिर ओवररेटिंग के कारण, तो हम लोग 66 किलो वोल्ट्स के अबव हम लोग ऑपरेट नहीं करते हैं अंडरग्राउंड सिस्टम को। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 8। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक हमारे पास में three phase delta connected system है जिसको हम लोग सप्लाई कर रहे हैं by line voltage of 400 volt. The value of phase current is 70 ampere, जो फेज करंट का वैल्यू है वो है हमारा 70 ampere. What is the power in kilowatt consumed by the system if the current lags the voltage by 60 degree, ठीक है। तो हमें कितना पावर कंज्यूम हो रहा है ये हमें पूछा गया है, जो हो जाएगा P is equal to 3 V P H, delta है इसलिए हमने कंसिडर कर लिया I P H into cos of phi, ठीक है। 3 इंटू वी पी एच का वैल्यू कितना आ जाएगा, जो हमारे पास में डेल्टा में जो फेज वोल्टेज वही है जाके हमारा वैल्यू रहता है लाइन वोल्टेज का, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय हमारा I P H कितना है 70 एम्पियर है, ठीक है। I P H I L is equal to Root three times of I P H रहता है, बट हमने यहाँ पे थ्री का फैक्टर कंसिडर कर लिया, इसलिए हम लोग डायरेक्टली I P H का वैल्यू लिख सकते हैं जो है हमारा सेवेंटी इंटू कॉस ऑफ, देखिए सिक्सटी डिग्री आ जाएगा, कॉस ऑफ सिक्सटी। मैंने आपको बताया था कॉस सिक्सटी का वैल्यू किस तरीके, किस तरीके से निकालना है, मैंने शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बताई थी, ठीक है। One by two root two by two and one by two root two by two और रूट थ्री बाई टू, ये शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको एक्सप्लेन की थी। अगर आपने, अम, हमारा सेशन देख लिया होगा तो ये आपको समझ में आ जाएगा मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो हमारा कॉस सिक्सटी का वैल्यू कितना है, वो है हमारा one by two, that means point five, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाता है, forty two kilo watt, option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, sine thirty cos one twenty tan forty five cos of thirty degree cos of forty five degree आपको किस तरीके से निकालना है मैंने आपको बताया था। हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट और वर्टिकल कोऑर्डिनेट वाली एक शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बताई थी। ये अगर आप तीनों वैल्यूज ध्यान में रख लेते हो तो आपको कोई भी वैल्यूज इसमें से साइन कॉस टैन की अगर आपको पूछी गई एग्जामिनेशन में तो विदाउट कैलकुलेटर आप क्विकली निकाल सकते हो गाइस। तो इसलिए आपको मैंने एक सेशन रिकमेंड किया था। ये अगर आप, आप नए स्टूडेंट होंगे, हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट करेंगे तो इसको जाके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यूजफुल है। और इसी के साथ मैंने एक सेशन लिया था जो आपको मैथमेटिकल के कैलकुलेशंस रहते हैं आपको किस तरीके से रिड्यूस करना है उसको भी आपको मैंने बताया था। हालांकि गाइस होता क्या है मेनली आपको मैं बता दूं, सिलेक्शन क्यों रुक जाता है, आपको फॉर्मूला याद रहता है, आपको वैल्यूज़ भी सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, बट काफ़ी ज़्यादा टाइम जितना आप एक मिनट के अंदर उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे उसमें आप सिर्फ कैलकुलेशन में दो मिनट लगा देते हो। That means आपने थ्री मिनट वेस्ट कर दिए एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, जो कि आपका सिर्फ एक मिनट में आता है। सिर्फ दो मिनट आपके एक्स्ट्रा मैथमेटिकल के एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के लिए आपका वेस्ट हो गया। इसलिए आपको टाइम बचाना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, इसलिए मैंने आपको वो सेशन भी लाया है, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number nine, a cable has a insulation of a relative permeability two. If the insulation is replaced by the one of the relative permeability permittivity four, it is a permittivity, permittivity, हमने परमेबिलिटी बोल दिया था गलती से, ठीक है। हम लोग फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। A cable has a insulation of relative permittivity two, अगर हमारा इंसुलेशन रिप्लेस कर दिया फॉर रिलेटिव परमिटिविटी फोर से तो हमारा कैपेसिटेंस का क्या इफेक्ट हो जाए ये हमें पूछा गया। तो कैपेसिटेंस इज इक्वल्स टू क्या होता है, epsilon zero A by D, correct. That means capacitance directly proportional to the epsilon, correct, permittivity पे। तो हम लोग रेशियो बना सकते हैं C two by C one, हमने नया रेशियो कितना आया फोर और डिवाइडेड बाय टू, हमारा इनिशियल रेशियो आया वन, तो हमारा सी टू कितना हो जाएगा ये वन बाय टू, ठीक है। सी टू क्या हो जाएगा C one of four, four times of C one, that means it will be, it is not a two, not a four, it is two, one by two, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ठीक है, twice of C, twice of C one हो जाएगा इस केस में, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। That means जो कैपेसिटेंस रहेगा हमारे केबल का वो डबल हो जाएगा, that is अगर हम लोग की परमिटिविटी चेंज करते थे, ठीक है, वो उसका वो मटेरियल इंसुलेशन का मटेरियल जो हम लोग दूसरे परमिटिविटी के साथ रिप्लेस करते हैं तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number ten, a building has a three floors, एक बिल्डिंग में तीन फ्लोर्स है, ये होगी building. Each floor has a four fans, एक फ्लोर पे हमारे पास में फोर फैंस है, ठीक है।
यहाँ पे 49 नहीं चाहिए था, ठीक है, of 50 watt that operates for a 12 hours, ठीक है, 50 वैट के जो कि 12 आवर ऑपरेट करते हैं, and an air conditioner of a 3000 watt, 3000 watt का एक एसी हमारे पास में है, ठीक है, जो ऑपरेट करता है 2 घंटे के लिए, ठीक है, ठीक है, अभी मैंने आपके लिए यहाँ पे मेंशन कर दिया, ओके। एक हमारे पास में एसी है 3000 वाट का जो 2 घंटे के लिए रन होता है, और चार फैन है जो 50 वाट के और वो 12 घंटे के लिए रन होते हैं, ठीक है। हमें क्या पूछा गया, determine the energy consumption in kilowatt hour of the building in September. September month में कितना डेज होता है, वो होता है 30 डेज, ठीक है। तो हमको पता होना चाहिए एनर्जी को हम लोग किस तरीके से लेते हैं, power multiplied by time. I will like to change the colour, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हमने सबसे पहले एनर्जी को निकाल लेंगे, किलोवाट आवर से हम, इसलिए हम लोग 1000 से पहले तो डिवाइड कर लेना होगा, ठीक है, जो भी वैल्यू आएंगी। 3 फ्लोर है, हमने एक फ्लोर के लिए कैलकुलेट कर लेंगे, मल्टीप्लाइड बाय हम लोग 3 कर लेंगे, इसलिए हम लोग 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कितना हमारे पास में 4 फैन है, 4 फैन है, कितने वाट के हैं, वो है 50 वाट के, ठीक है। कितने घंटे के लिए रन होते हैं, 12 घंटे के लिए, ठीक है, प्लस, ठीक है, उसके बाद में हमारा कितना हो जाएगा, 3000 वाट का एक ही सिंगल एसी है, तो 3000 वाट का एक ही सिंगल एसी है जो कि कितना रन होता है, 2 घंटे के लिए। मल्टीप्लाइड हम लोग किससे करेंगे, कितने डेज में, सितंबर से, ठीक है, हमें पूरा मंथ का निकालना है, ठीक है, तब जाके हम लोग यहाँ से 30 से इसको मल्टीप्लाई करते हैं जो कि सितंबर मंथ के लिए आएगा। इसको अगर आप कंप्लीटली सॉल्व कर लेते हो गाइस तो आपका वैल्यू आता है 765 किलो वाट आवर। देखिए जो भी कैलकुलेशंस रहते हैं किस तरीके से सिंप्लीफाई करना है, मैंने आपको इसलिए उस सेशन में एक्सप्लेन किया। मैंने आपको बताया था अगर यहाँ तक तो हमने काफ़ी इजीली ला लिया, बट इसको सॉल्व करने के लिए अगर आपको 2 से 3 मिनट लगते हैं या फिर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है तो आप ये बात ध्यान में रखिएगा, आपकी मैथमेटिकल, मैथमेटिकल स्पीड जो है कैलकुलेशन की काफ़ी स्लो है और उसके कारण काफ़ी आपका टाइम इसमें कंज्यूम हो सकता है, जिसमें आप काफ़ी अच्छी तरीके से बाकी भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो मैं आपको वो जो सेशन रिकमेंड किया था वो आप जाके देखिएगा ज़रूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number 11, the load factor of a domestic load can be taken as. जो लोड फैक्टर रहता है हमारे डोमेस्टिक लोड का वो कितना रहता है, वो रहता है अबाउट 50 टू 60%, ठीक है। Next question is question number 12, a generating station supplies the following load. एक जनरेटिंग स्टेशन हमारा डिफरेंट डिफरेंट लोड्स को सप्लाई कर रहा है, जिसमें हमारा सबसे पहले 15,000 kilowatt, 12,000 kilowatt, eighty eight thousand five hundred kilowatt, 6,000 kilowatt and 450 kilowatt. तो हमारा स्टेशन का मैक्सिमम डिमांड है 22,000 किलोवाट। तो हमें डाइवर्सिटी फैक्टर फाइंड आउट करना है। मैंने आपको बताया था डाइवर्सिटी फैक्टर का रेशियो ऑलवेज ग्रेटर देन 1 होता है, ठीक है। और उसका फॉर्मूला भी मैंने आपको बताया था कि एग्जामिनेशन में मेनली पूछा जाता है, वो होता है sum of individual maximum demand, ये जो इंडिविजुअल मैक्सिमम डिमांड है, ठीक है, divided by maximum demand, correct. हम लोग सारे इसके सम कर लेंगे, वो आ जाएगा 15,000 plus 12,000 plus 8,500 plus 6,000 plus 4,500, not a 4,500, it's only 450, ठीक है, then divided by 22,000।
ठीक है, इसको अगर आप कंप्लीटली सॉल्व कर ले तो you will get as a factor as a 1.91। अब इसमें मैं आपको कैच बता देता हूँ, आपको पता होना चाहिए कि diversity factor is always greater than 1। अगर यहाँ पे ऑप्शन डी जो है ये हमारा 0.85 रहते तो आपको इतना सब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं रहती थी, आप डायरेक्टली ऑप्शन ए मार्क करके मूव ऑन हो सकते थे, क्योंकि आपको पता है डाइवर्सिटी फैक्टर हमारा it is always greater than 1 रहता है। ठीक है, तो मान लो यहाँ पे 0.52 हो सकता है क्या, नहीं, 0.52 हो सकता है, या फिर 0.85 हो सकता है क्या, नहीं। इस तरीके से आपको स्मार्ट वर्क करके भी इस तरीके से क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने रहते हैं। काफ़ी कबार ये क्वेश्चन जो है काफ़ी थोड़ा डिटेल में रहता है, ठीक है, और आपको इसको कंप्लीटली सॉल्व करते रहते हैं और ये क्वेश्चन ईजी बता देते हैं क्योंकि आपको फॉर्मूला पता रहता है क्या है, इसमें सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, इसको डिवाइड करो, उसके बाद में आता है। बट अगर आप स्मार्टली आंसर को और क्वेश्चन को ऑब्जर्व करते हो अच्छी तरीके से तो आप काफ़ी अच्छा टाइम बचा सकते हो। ठीक है, देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि हमारा question number 13, and another name of neutral earthing is, ये काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है। न्यूट्रल अर्थिंग को हम लोग सिस्टम अर्थिंग के नाम से भी जानते हैं, तो आपको ध्यान में रखना होगा। It is not equipment earthing, solid earthing, direct earthing, it is a system earthing. ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 14, in case of a transmission line conductor with increase in atmospheric temperature. अगर आपको पता है अगर हमारा एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर बढ़ता है तो हमारे लेंथ भी इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, अगर हमारा लेंथ इंक्रीज हो जाता है स्ट्रेस के ऊपर क्या फ़र्क होगा, अगर हमारा सैग का है तो, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, ये होता है हमारा सैग, इस तरीके का जो शेप शेप बनता है इसी को हम लोग कहते हैं सैग। तो ये डिपेंड करता है स्ट्रेस जो रहता है हमारा वो रहता है S is equal to W L square upon eight T. ये टेम्परेचर नहीं है, ये टी जो है ये हमारा टेंशन है, कितना वर्किंग टेंशन है। एल क्या है हमारा, ये स्पैन लेंथ है, कितना लेंथ है इसका, ठीक है। और डब्ल्यू जो है हमारा वेट ऑफ द कंडक्टर, ये आपको फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा, W L square upon eight T इसके ऊपर पूछा जाता है। ठीक है, तो दैट मीन्स स्ट्रेस जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, one upon T. That means इससे भी अगर आपने नहीं नहीं आपने ध्यान में रखा, आपको पता है जो मेटल्स होता है, ठीक है, मेटेलिक कंडक्टर्स, वो टेम्परेचर के कारण उसका लेंथ इंक्रीज हो जाता है। अगर हमारा लेंथ हमारा बढ़ गया, ठीक है, हमारा फर्स्ट टेम्परेचर था मान लो 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे, अगर हमारा 40 डिग्री सेंटीग्रेड हुआ तो लेंथ इंक्रीज होने के कारण ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। दैट मीन्स हमारा स्ट्रेस जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, लेंथ हमारी इंक्रीज हो जाएँगी बट स्ट्रेस जो है उस केस में हमारा इंक्रीज हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हमारा टेम्परेचर कम होता है 20 डिग्री मान लो, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे बन सकता है, तो दैट मीन्स स्ट्रेस वो हमारा वो इंक्रीज हो रहा है इस केस में। तो आपको ध्यान में रखना होगा, काफ़ी बेसिक से लॉजिकल क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number 15, the function of a capacitor connected across a fluorescent lamp is. Fluorescent lamp के अक्रॉस में जो कैपेसिटर कनेक्ट रहता है उसका मेनली फंक्शन क्या रहता है, to improve the power factor. Power factor हम लोग काफ़ी हेवी चोक इसमें यूज़ करते हैं, ठीक है, इसलिए आपको पावर फैक्टर इंप्रूव करने के लिए हम लोग फ्लोरेसेंट लैम्प के अक्रॉस में कैपेसिटर का फंक्शन कैपेसिटर कनेक्ट करते हैं, आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये चोक के कारण वो इंडक्टिव लोड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए इसको पावर फैक्टर करेक्शन के लिए हम लोग इसको कैपेसिटर का भी यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा हमारा question number 16, most of the fuse operates due to. हमारा आपको फ्यूज जो होता है वो किसके कारण ऑपरेट होता है, आपको ध्यान में रखना होगा। ये होता है due to heating effect of the current. जो I square R T loss होता है उसी के कारण ये हमारा फ्यूज़ मेल्ट हो जाता है, ठीक है। जो एनर्जी डिसिपेट होती है उसमें, ठीक है, जो हीट होता है एक पर्टिकुलर लेवल के बाद, अगर हमारा यहाँ पे हीट डिसिपेट हो रहा है, करंट ज़्यादा उसमें से फ्लो हो रहा है, शॉर्ट सर्किट करंट, तो ये हमारा जो फ्यूज़ एलिमेंट जो है ये, ये मेल्ट हो जाता है, ठीक है। And it is due to the heating effect of the current, ठीक है। ये हमारे तीनों भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएंगे। Then we have a next question which is question number 17. Different type of relay are used in a control circuit. They operate under the predetermined conditions to fulfill the control equipment. Some relays are capable of operating with a time delay. Which one of the following is used as a time delay relay? इसमें से कौन सा टाइम डिले रिले है? तो आपको ध्यान में रखना होगा, वो होता है हमारा thermal relay guys. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। जब भी हमारी बायोमेटेलिक, बायोमेटालिक स्ट्रिप जो है वो हीट हो जाती है, अगर हम लोग उसको हीट करते हैं कॉइल के ऊपर रख के या फिर दूसरे कारण की वजह से, वो बेंड हो जाती है और हमारे कॉन्टैक्ट को ओपन कर देती है, ठीक है। ये होता है हमारा टाइम डिले, ठीक है, और ये हमारा एक पार्ट ऑफ थर्मल रिले है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 18। The operation of a distance relay depends upon. जो डिस्टेंस रिले का ऑपरेशन होता है वो किसके कारण होता है? वो होता है depend upon ratio of voltage to current, not a current to voltage, ध्यान में रखने का, ठीक है। वो होता है depending upon the voltage to ratio current. Distance relay है क्या है हमारा? ये एक हमारा impedance relay, it is a impedance relay, ठीक है। और वो डिपेंड करता है impedance between point of fault and point where the relay is located, ठीक है। तो डिपेंड करता है, इंपिडेंस रिले है तो हमारा वोल्टेज बाय करंट पे वो उसका जो वैल्यू है वो चेंज हो जाएगा। Next, next question we have which is question number 19। एक हमारे पास सर्किट ब्रेकर है जिसका रेटिंग कुछ इस तरीके से गिवन है, ठीक है। तो हमें मेकिंग करंट का वैल्यू पूछा गया है। आपको पता होना चाहिए मेकिंग करंट का जो फॉर्मूला रहता है, ठीक है, वो रहता है 2.55 टाइम्स ऑफ सिमेट्रिकल ब्रेकिंग करंट, ठीक। यहाँ पे जो वैल्यू गिवन है हमारे पास में 1500 आरपीएम, यही हमारा है ब्रेकिंग करंट, ठीक है। इसको अगर हम लोग 2.55 से मल्टीप्लाई कर देते तो जाके हमारा वैल्यू आता है 3.825 किलो एम्पियर। देखिए 1500 को अगर आपने मल्टीप्लाई कर दिया 2 से तो कितना आ जाएगा 3000, करेक्ट, 3000 एम्पियर। और यहाँ पे 0.5 है, इसको अगर आप, अ, 3000 का 750 भी अगर हम लोग ऐड कर दें, बट 0.55 है तो आपका अप्रोक्सीमेट 3750 से ज़्यादा ही रहेगा, ठीक है। बट यहाँ पे 35 kilo ampere, 110 kilo ampere, 1.5 kilo ampere नहीं रहेगा। तो आपको इस तरीके से ऑप्शन सॉल्व करना है और इसमें काफ़ी कम टाइम स्पेंड करना है आपके कैलकुलेशन में। जितना आप स्मार्टली इस कैलकुलेशन को सॉल्व करते हो उतना ही आपका टाइम बच जाता है और उतने ही आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा।
इसके लिए मैंने आपको देखिए ये जो सेशन है यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखा है, हालांकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, एक साइन कॉस टैन कॉस सिंप्लीफिकेशन वाला और एक जो दूसरा है ये हमारा Simplification Techniques में। आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट को पॉज करके भी देख सकते हो कि टेक्निकल एग्जामिनेशन में किस तरीके से आपका समय बचा सकते हो, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने अभी तक 5000 प्लस स्टूडेंट ने इसको देख लिया और काफ़ी बेनिफिट भी उनको मिला है, ठीक है। तो आप इसको जाके ज़रूर देखिएगा। Then we have a next question which is question number 20. The generation of hydroelectric power does not depend upon. Hydroelectric power किसके ऊपर, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर का जो जनरेशन है वो किसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है। Specific weight of the water पे वो डिपेंड करता है। Rate of the flow of water, water का पानी का कितना फ्लो है, बहाव है, उसके ऊपर भी वो कितना जनरेशन हो रहा है वो डिपेंड करता है। Height of a water head, कितना हाइट है हमारी वाटर हेड की, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। एफिशिएंसी ऑफ द इवेपोरेटर पे ये डिपेंड नहीं करता है, आपको ये ध्यान में रखना होगा, ठीक है। इसका एक्सप्रेशन भी E is equals to K times of multiplied by lambda Q H into eta, ठीक। जे के जो होता है वो कांस्टेंट होता है। देखिए इसमें डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस भी आते हैं। अगर हमारा specific weight of the water वो अगर हमारे पास में वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, E is directly proportional to lambda. अगर हमारे पास में क्यू, ईटा और एच कांस्टेंट है तो available water head, generator efficiency और रेट ऑफ वाटर फ्लो पे वो डिपेंड करता है। बाकी की चीज़ें टर्म्स कांस्टेंट रहते हैं, सिंपल है, ध्यान में रखिएगा। बट वो यहाँ पे आप ये इतना ध्यान में रख सकते हैं, जो एफिशिएंसी रहते हैं इवेपोरेटर पे इसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर जनरेशन का, ठीक है। Then we have a next question which is question number 21। Shunt reactors are needed. Shunt reactors की हमें ज़रूरत क्यों रहती है? To bring down the receiving end voltage to a at a lighter load. Receiving end का वोल्टेज हम लोग लाइट लोड कंडीशंस पे रेगुलेट करने के लिए, मेंटेन करने के लिए हम लोग शंट रिएक्टर को यूज़ करते हैं। शंट कैपेसिटर हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं? पावर फैक्टर, पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए। सीरीज रिएक्टर हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं? जो स्मूदन, हम लोग वेव शेप को स्मूदन करने के लिए। सीरीज कैपेसिटर हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं? ठीक है, तो reduce the net reactance in the line, important है। और शंट इंडक्टर जो हमारा रिड्यूस करता है फेरेंटी इफेक्ट, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं शंट रिएक्टर, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये थे गाइस आज के लिए कुछ 21 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको सेशन समझ में आएगा। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। गेटको के लिए आपको नॉन टेक्निकल का सेशन जल्दी से जल्दी आने वाला है COACHIFY चैनल के ऊपर। आशा करता हूँ आपको आज का सेशन कंप्लीटली समझ में आएगा। आपके इस सेशन को दोस्तों के साथ शेयर करेगा हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs को आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हो। कोई भी दिक्कत आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। साथ साथ हमारे दोनों भी TELEGRAM Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, काफ़ी इंटरेक्टिव सेशंस में वहाँ पे आपको लेते रहता हूँ और इंटरेक्शन भी हमारा होता रहता है। So guys, thanks for watching this session, have a nice day.